तो आज कुछ अलग वीडियो बनने वाला है हमारे साथ हैं पंडित मदु सुदन जी सर्मा और इन से गो समर्धन और गो का क्या महत्व है अपने जीवन में और गाय माता क्या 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 कर सकती है और गाय माता क्या क्या अपना उधार कर सकती है उसके बारे में चर्चा आप बड़ा जी जान से इसको चाहते हैं जिस हिसाब से आप इसकी सेवा कर रहे हैं लग रहा है तो मतलब आप क्या संदेश देना चाहेंगे अपने दोस्तों को कि गाय क्या कर सकती है जीवन माना जुश्कार तो कि हर समय की इसकी तनमंद में शेवा की जाए कि हम लोग घर बनाते हैं तो घर बनाने इसमें कार पार्किंग मनाते हैं लेकिन कउव पार्किंग को भूल जाते हैं और कार की साफ सपाई चलाने के लिए एक ड्राइबर भी रखेंगे दस हजार रुब्य मेने का लेकिन नहीं रख सकते घर में वो सेवा नहीं कर सकते और वो कार पता नहीं का जाके बिड़ाएगी लेकिन गाई को रखेंगे तो यह हमारी नया को पार लगा देगी है याई बेतरनी से पाड लगा देगी गाई हर तरीके से चाहिं आज जआ वास्तु दोस्ट का बहुत प्रचलन चल रहा है चाहिं वास्तुो सो कोई गर्हों का दोस हो सब्सक्राइब हर नहीं गर्षु सेवा करने से हैं जिसके गर में या चाहिए उसको गाय रखनेश पर दोस जी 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 गाय की पेचान एक इसके यह हम्प फोना चाहिए खुए जिसको मारवाडी में देशी बास हमें थुई बोलते हैं यह थुई होनी जरूरी इसमें सूरीय के तु नाम की नाड़ी होती है और जब सूर्य उद्ध होता है तब देखना आप गाय जब खड़ी रहेगी तो अपने अप एक्टिवेट होगी ऐसे हाहिलने लग जाएगी और वो सूर्य के तू नाड़ी होने के कारण जो देशी गाय होगी उसका दूद जो है थोड़ा पिला मात्रा में होगा स्वर्ण अब बस्म होता उसमें और उसका घी भी पिला होगा तो यह सूर्य के तू नाड़ी के करण है तो यह देशी गाय की पैचान है कि हम पजिस के होगा वो देशी गाय एक चीज़ बताईए जिसे गोपाल लग जो है जो गाय पालते है उस इसे गाय पालके बड़ा किया और व आपको एसा है कि जो देशी गाय है वह हां बता रहा हूं 20 मेने तक ही टमिया जाती है अब होता क्या है है कि घर में बांध गे रखे है और अच्छी भाव से शेवा कर रहे हैं लेकिन एक होती है साइलेंट एक तो गाय रंभाने लग जाती है तो बोलने लग जाती यह वह पर चीण से भी डिसचार्ज सार्ज में ठाप भी आप चाहिए तो परसु पालक को पता चल जाता है कि इसको यह थो AI करवानी चाहिए आ तो सांड के ॹिया ब सांड के पास ले जाना है तो यह सबस्राइब का मिलीय ग्टिता है यह ंजिछानों कि एक सांड के पास तो बाहर हर समय ले जाना जरूरी है परती दिन अगर हीट में होगी सांड के पास छोड़ना चाहिए और बाड़े में सांड रखना चाहिए उससे क्या है कि इसका हार्मोन अपने अप डिबलिम्मेंट हो जाता है सांड के साथ रहने से और सांड ही उसकी पेच्छान कर सकता है पस्बोड़ यह डाक्टर नहीं जान सकता कि अगर अगर साइलेंट होगी तो अधर यह करण है दूसरा कारण यह है कि लोग खिलाती पिलाती अचा है अच्छा उसको धाना पानी देंगे उस चारा देंगे कीड़े मारने की दवा ओपर के जो दो प्रगार के जीव होते हैं तो यह पही सिन जीव लॉज़ नहिसे वह दिखते नहीं है और जब तक डी वार्मिंग नहीं होगी प्रसुगी पेट में कीड़े रहेंगे वह हीट में आएगी नहीं जरूरी है और डी वार्मिंग का नेचुरल तरीका तो मैं आपको दिखाता हूं थोड़ा सा यह जो इसको बोलते इंद्राइन फल तुम्बा बोलते हैं मारवाड बनार घराने के बाद में इसको मिठा भी होता है यह मलोगों खारा लगता है लेगि इसको खारा नहीं लगता और यादा समश्याओ तो पहले दिन लेक लिशुकतार के ने ब्लाप और दूसरे दिन खिला दे खाले इस दिन फाले एक दिन तब दोने खाएगी अलग WOMAN नेचुरल डीवार्मिंग यह और इसको करना कैसे डीवार्मिंग को ऐसे एलमेंडा जोल फेलमेंडा जोल इत्यादी गोलियां भी आती है मार्केट में मुझूद है पसोंगी लेकिन डीवार्मिंग सही तरीके से कैसी की जाए गाय को कम से कम 10 गंटा भुका रखना होता है कि इस परकार से कि साम के समय में आप दाना पानी सब कुछ कर दिया उसके जो मांद रखें उसके ठान जो है जिसमें दाना पानी देते हो वह से अटा लीजी और चाड़ डली गुड की उसको खिला दीजी रात्री में वह खिलाना कब है कि जब मौसम बारिस का नहीं हो बादल नहीं हो क्योंकि बादल के मौसम में बारिस के मौसम में गुड देने से निमूनिया बन जाता है अच्छा यह वाद को जान रखना हो जब एकदम मौसम साफ हो उस दिन यह काम करना है खिला पिला कर रात में गुड की डली चार दे देनी है और सूबह इसको डीवार्मिंग आधर दालनी पड़ती है निम देने की बड़ा होके नहीं खाएगा अच्छा बच्पन से जएसे मेंने इसको डाल रखी है कड़वापन कैसे कम होगा तो यह भी तो आप बोले कड़वा होता है लेकिन इसका कड़वापन कम हो जाएगा एक दिन पहले इसको बंदार के परमपरा से डिवार्मिंग करना निम देना और यह देना और नहीं तो वार्केट में टेबलेट आती है अलमेंडा जोल फेलमेंडा जोल लेकिन वह पसु चिकी सके परामर से देने परामर से देना चाहिए इसाब गलती मत करना तो नेचुरल डिवार्मिंग होना चाहिए था अंग्रे जी तरीके बाद में यह उता कि इससे पेठ की कीडे मरते कीडे दो परकार के होते हैं एक तो सरीर बनाने वाले एक प्रड़ने वाले तो कीडे तो दोनुभी मरेंगे इसलिए उसके बाद में इसको लीव टॉनिक देना है हमाला ही तयादी कंपने को लिव टॉन देने के बाद इसको जो कि देना है मिंणरल मिक्चर क्या होता है कि परेले हमारे पसु खेत में खुला चरते थे तो जिस शरीर के अंदर जिस ऊस्दी की इसको जरूग थी कि कि एमारे वितामिन कम इत्यादी यह सब उस दियों के मादियम से अपने अप ग्रहन कर लेती ती अब तो यहां भस घर में रखते हैं वह प्रसलन है नहीं टो तो क्या देते हैं खाने के लिए मूуफली का चाहरा है इसमें प्रोटीन और या यह बाजरी कि कुतर है इसमें कुछ ही नहीं नहीं सिर्फ पेट नागी एक तो बाजरी की घुटरोरी कि तुड़ी अंती तो इसको जो जो चाहिए वीटामीन मिल्रल मिचzer से दिया जाता ह मिडिकल इस्टोर में जो पस्व की दौए मिल जाता है वह वे निद्रल मिच्चर देने से इसके शरीर के अंदर 25 ज्यादा मिल उने चाहिए यह देखना है जो लेना है और चिलेटेड होना चाहिए चिलेटेड होता है कि बांटे में डालने के बाद में उसका उस दिगुन ख तो बच्चा जो गाय का बच्चा है वो समय पर हिट में आएगी समय पर लंबे समय तक दूद देगी और चोटी मोटी जो मौसमी बीमारी है उसों लड़ने के लिए जिसे आजगल चादरान इम्मुनिटी बढ़ जाएगी तो यह काम करना करना चाहिए ताकि यह निरोग रह सके हैं इजो से भाँ बार पार में पसू रिपिट। हाथा उसके दो करन पहला है हूँ सांड प्रॉजिन हुझ तो सांड्सा ओंसलब में हऊ सांड़र लोग भी लेकिन गोविज्ञान को जानते नहीं है, गोविज्ञान जानना जरूरी है, कि शांड को जीवने जो उस्त दिया है, जिसे सतावरी, सपेद मुसली, अस्वगंदा, यह सब समय समय पर दी जाए, एक कारण तो यह है कि शांड अच्छे नहीं है, दूसरा क्या होता है, कि जो पसू बच्चा देता है, अपने गाई जैसे बच्चा दिया, तो बच्चा देते समय उसकी जो जेर पड़ती है, वो जेर समय पर नहीं पड़ी, या हाथ करके पड़वाई है, तो हाथ में जैसे आजकल पूराने लोग क्या है, कि आजकल तो लोग जागरुक हो गया है, फ पिटर होगी, उसको गरब धारण नहीं होगा, वो पंदरा दिन से बीच दिन से बोल जाएगी, बराबर बोलती रहेगी, इस समस्या के निवारन के लिए हल्दी, गाय का देशी घी और गुड़, एक तीन चीज़ का लड़ू बनाना है आपको, पहले लड़ू बना लीज उसे बच्चा दाने की सपाई हो जाएगी, हल्दी एंटिवाइटिक होती है, वो एंटिवाइटिक होने से उसके पेट में जो इन्पेक्शन हो इन्पेक्शन कतम हो जाएगा, यह तो अपना यह देशी तरीका है, बाकि डाक्टर्स भी सपाई करते हैं, उनसे भी संपर कर होना चाहिए, तो रिपिटर नहीं होगी, और सतावरी देने से, सतावरी दस जीवनी है, उस दिव में आती है सतावरी, उससे समय पे घ्याबीन होती है, घरब भी ठेरता है, लंबे समय तक दूद देती है, पचाँ पचास ग्राम, दो तीन मेने तक दे सकते हैं, उससे क्य क्या होगा कि फुरस्वत तो बढ़ेगा, जिन इस्त्रियों को लिकोरिया की यानि सपेद पानी गिरने की जो बीमारी है, वो बीमारी सतावरी खाने वाले गाय के दूद पीने से ठीक हो जाती है, उससे ये फाइदे हैं हमको, और गाय निरोगी रहेगी, समय पे हीट पे इस अतावरी के फाइदे हैं, और आप जो बता रहे थे कि आप जो गाय का इतना पालनफोसन कर रहे हैं राइतनी सेवा करते हैं एक बार रोग जो क्या वाकिया वा था वाकिया आंक के अंदर कोई बता दिया ता हमको कि ये कुछ प्रोब्लम थी आंक में तो डाक्टों ने यहां अजमेर में, तो जिस समय में उपरेशन कर रहा था, मैं जूटने बोल रहा हूं, गाय पर हाथ लगा के कह रहा हूं, मैं एक गाय लाया था, आवारा, जिसके सिंग में कीडे पड़े हुए थे, तो मैंने उसके कीडे निकल वाए, उसका इलाज किया, फिर उसको गउ परेशना तो है नहीं, वो बाइपसी के लिए उपरेशन हो रहा था, तो मुझे एक से प्रत्यक्स दिख रहा है कि वो गाय और वो मोरणी जो मेरे पास खड़ी है, और हमको बोल रही है, तो क्यो सिंत्या करता है, हम है ना तुम्हारे लिए, यह मेरे जिए उन में एक चमत जाए, कितना दिया जाए, इस पर कभी और वीडियो बनाएंगे, किस पस्तु को दिया जाए, लेकिन यह जो आप देख रहे है, सेंदा नमक, यह कलियू के अंदर आप अगर गों सेवा करना चाओ, तो इस से अच्छा उत्तम और कोई सादर नहीं है, आप गों साला में ले जाए इस नमक को चाटेगी, जब दूसरा कोई नहीं चाटेगी, दस दस के बिमारी तो दस गाई चाटेगी, उनको पता है कि इसको चाटना है, जैसे हम लोग देखते रहते हैं कि गाई दिवार को चाट रही है, वो क्या है कि केल्सिम की पूर्ति करती गाई, चुना में क प्राकरति को बना से क पालना एक मालिक को दूद देना और अपना की अपना मेंटेनेश करखना अंदर बच्चे को पालना मालिक के लिए दन भी देना और अपना प्रतों के बना के रहना चाहें उसको भी सro teach our condition को पना को इस लिए उस समय स्को में की जरकार पड़ति तर प फिर फिर के चुनना चाड़ती है और केल्शियम देना चाहिए प्राकर्तिक तरीके से देना तो अच्छा है जैसे चुनना थोड़ा लाकर के पांस किलो चुनना बीस किलो पानी उसमें चुनना को रख दीजिए पानी डालके चार दिन तक उसको खूब लाते रहें पिर वो जो पानी है पानी उपर आजाएगा वह सो सो ग्राम मांट में आप दे सकते हैं उसका कोई साइड इपेक्ट भी नहीं है उसे केल्सियम की पू प्रित है सेंदा नमग सेंदा नमग हर ठान में रखना चाहिए हर गउसाला में रखना चाहिए आप गउसाला जाते तो गुड मत ले जाओ यह चीज ले जाओ जिस वह सुगोई भीमारी होगी पेट समंदी बोल के तो कह नहीं सकता और गाय रखने का दिकार उसी को है जो कि भासा समझ सके कि यह क्या कह रही है यह बोल के नहीं कहेगी उसको समझना पड़ेगा यह जैसे घुड आपको में दिखा रहा हूं तोड़ा बंटी भाई आप आगे आई यह जैसे गोबर है पसुपालक को डेली गोबर देखना चाहिए कि अमारी गाय गोबर कैसा दे र दोगी कि इस गाय के पानी की कमी है सुखा वागोबर देगी पानी की कमी है और कि कहने कभाव यह है कि कि पसुपालक को समझना पड़ता है उसकी एक्टिविटी को समझनी पड़ती है कि वह क्या चाह रही है तो आज मद्दु सुदन जी और संतोस कुमार जी क्या क्या नाम है आप तो इधर टावली जी भी बोलते हैं इनको इनके नाम तो हलवेले हैं लेकिन विद्वान आदमी है और समय समय पे अच्छा यह पंडित भी है जोतिस के भी जानका रहे और कथा वाचक भी है कोई किसी को यह पिद्वान लीजिए कोई एक फोटा सा उताए बता जिए अपने मित्रों को किसी का करशा लिया हुआ है और वो नहीं उत्तर धाया है वो जो तोड़ा हमारे मित्रों को वे जी करने से करता कूसे और जाता जो आप बताते रहते हैं गो सेवा की किजिए अन्दर सब पर इसको चाटेगी इसको चाटेगी जो संतुष्टी होगी और जो आशिरवाद देगी उससे सब काम सपल हो जाता है मेरे भी गाये हैं तीन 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 और यह उनके सामने अर्दम बढ़ा रहता है जब से संतुष्टी ने बताया है अदब उनकी मर्जी होती है तब वो चाट लेते हैं और सुना जो है वो बराबर बंटे में मतलब गायों का जो है ना सिसली हो गया कि लोगों को जानकारी नहीं कि अब गाय तो ले आते हैं भेस ले आते हैं लाख लाग रुपी गाय लाते हैं लेकि उसको रखना कैसे हैं फिर वो आवारा हो जाती उसको निकालते ते एक सबसे जदा समस्या रहती है अपने इधर पूल पाच्छा दिखाना जैनी बच्चा दानी बार दिखा देती है तो भार बारी में अपने उलांस कहते हैं उसका डोक्टरी में कोई टीटमेट नहीं इसको बिठा देंगे बार बार में ज्यादा होगा तो उसको बाहर निकला वा दिखेगा नहीं उप्रेशन हो गया तो और वो खड़ी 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 गाय एक दिन खतम हो जाएगी इस तोड़ लीजिए और गाय है तो भेंस के दूद में भेंस है तो गाय के दूद में एक पाव दूद सो ग्राम उबड की जड़ तीन दिन तक आप पिला दीजिए वो जो निकला हुआ है तो अंदर बेढ जाएगा और निकलने की संभा होना है कि लग रहा है इस गाय के बार अलग भी मस्त तो इसका हम दोनों सठीक उदार ने और मैं तो जो बचा हूं सब इनी की किरपा से और गुर्दयों के आशिरवास से बचा हूं तो आप भी घर में गोमता लाईए और पा लिए और कभी मेरी गोमतां के भी दर्शन करवाँगा जरूर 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 सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब करना हो तो नहीं से कोमेट कर दीजेगा और इन से वीडियो बनवा लिया करेंगे ठीक है जी मिलेंगे एकले वीडियो में जेहिंजेवार